अस्सलाम वालेकुम to everyone students, welcome to Shah Group Educational Channel. This is Sir Atiq Ahmed, your computer course instructor. तो बेटा मेरी आपसे बात क्लास मैट्रिक COMPUTER पे चल रही है और क्लास मैट्रिक COMPUTER में CHAPTER नंबर 3 हमारा कंटिन्यू है, जिसका नाम हमारे पास है input output handling in C++। तो स्टूडेंट्स आज की क्लास का ओवरव्यू ले लेते हैं कि आज की क्लास में हम कौन सा टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो बच्चों अगर हम टॉपिक को देखें तो आज की क्लास का जो हमारा टॉपिक है वो हमारे पास है कमेंट्स एंड इट्स टाइप्स। अच्छा, कमेंट्स एंड इट्स टाइप्स। अच्छा, ये कमेंट्स होता क्या है बेसिकली? देखो, जब भी हम प्रोग्राम बनाते हैं और प्रोग्राम बनाने के लिए अगर हमें कोई चीज सामने वाले यूजर को समझानी पड़ रही है तो उसके लिए बेसिकली हम कमेंट का इस्तेमाल करते हैं। अब कमेंट कितने टाइप्स का होता है, इन सारी चीजों के लिए हमें लेक्चर की तरफ मूव करना होगा। तो स्टूडेंट्स पहले हम ये टॉपिक कवर करेंगे, सही है, और इस टॉपिक से रिलेटेड फिर हम कुछ एमसीक्यूज और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। तो आइए हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों देखें, कमेंट की डेफिनेशन को अगर हम देखें तो आपके पास क्या लिखा हुआ है, the comment statement are those statements that are ignored by the compiler. Comment statement आपके पास वो स्टेटमेंट्स होती हैं जो जिसको कंपाइलर क्या करता है, इग्नोर करता है। मतलब ऐसी स्टेटमेंट्स को कंपाइलर बिल्कुल भी एग्जीक्यूट नहीं करता। Through comments the programmers give special remarks to the statement for their convenience. बेटा मैंने आपको पहले ये बताया कि कमेंट बेसिकली इसलिए यूज किया जाता है कि अगर आपको प्रोग्रामर को कोई भी चीज समझानी हो अंडरस्टैंडिंग के लिए। मिसाल के तौर पे मैंने यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखी है आपके सामने, C out insertion operator, insertion operator, और यहाँ पे मैंने लिख दिया अहमद, ठीक है, ये मेरी एक स्टेटमेंट है। अब मुझे इसको समझाना है कि ये बेसिकली कौन सा फंक्शन मैंने यूज करा, तो मैं यहाँ पे कमेंट कर दूंगा कि ये मेरे पास एक आउटपुट फंक्शन है। तो इससे होगा क्या, कंपाइलर इस वाली स्टेटमेंट को बिल्कुल भी एग्जीक्यूट नहीं करेगा बल्कि इग्नोर करेगा और इस स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा, सही है। तो बेसिकली सामने वाले को समझाने के लिए हम जो लाइंस लिखते हैं उस चीज को बेसिकली कमेंट्स कहते हैं। लेकिन कमेंट्स का एक सिंटैक्स होता है, वो क्या होता है हम अभी देखते हैं। In C++ there are two types of comment statement. C++ में हमारे पास दो तरह के कमेंट्स जो हैं वो मौजूद हैं। कौन कौन से, आइए जरा देखें कौन कौन से कमेंट्स मौजूद हैं हमारे पास। एक आपके पास है सिंगल लाइन कमेंट, ठीक है, और जो सेकंड टाइप बेटा आपके पास है वो आपके पास है मल्टी लाइन कमेंट। तो ये दो टाइप्स के कमेंट होते हैं। अब इसको वन बाय वन जो है वो हम डिटेल में पढ़ते हैं।
अगर हम सिंगल लाइन कमेंट की बात करें कि सिंगल लाइन कमेंट क्या होता है, तो देखें it is used to single line explanation. नाम से ही पता लग रहा है, हेडिंग से ही पता लग रहा है कि सिंगल लाइन कमेंट वो कमेंट होता है जो सिंगल लाइन के लिए यूज किया जाए, और इसको बेसिकली हम, अ, रिप्रेजेंट करते हैं डबल स्लैश से, ठीक है। If the programmer want to use a single line comment on more than one line, this may need to put a double slash on each line. अगर आप एक से ज्यादा लाइन पे करना चाहते हैं और सिंगल लाइन करना चाहते हैं तो आपको टू टाइम्स जो है वो सिंगल लाइन कमेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, सही है। जैसे आप राइट साइड पे एक इस एग्जाम्पल को देख सकते हैं, जैसे एक ये वाली लाइन है, इसको कमेंट करना है तो आपने डबल स्लैश लगाया, और इस लाइन को भी करना है तब भी आपने डबल स्लैश लगाया, ठीक है। तो ये बेसिकली किसको शो कर रहा है, ये सिंगल लाइन कमेंट को शो कर रहा है, ठीक है। इसी तरह अगर हम मल्टी लाइन कमेंट की बात करें तो मल्टी लाइन सर नाम से ही पता लग रहा है कि मल्टी लाइन कमेंट वो कमेंट होगा जो मल्टीपल लाइंस के लिए यूज किया जाए। It is use for multiple line explanation. और इसको सिंटैक्स का तरीका, सिंटैक्स कैसे इसका है कि आपने स्लैश लगाना है, स्टेरिक लगाना है और आखिर में स्टेरिक लगाना है और स्लैश लगाना है, सही। ये इसका सिंटैक्स है। Symbol are needed at the start and end of the statements. These statements are ignored by the compiler, which means comments are not executable. ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि COMMENT STATEMENT वो स्टेटमेंट होती है जो एग्जीक्यूटेबल नहीं होती, प्रोग्रामर इसको एग्जीक्यूट, कंपाइलर इसको एग्जीक्यूट नहीं करता, कंपाइलर टोटली इग्नोर करता है, ठीक है। जैसे आपके पास ये दो लाइन आ रही है, multi line comment, this is my first program. अब ये दोनों लाइन को एक साथ कमेंट करना है मुझे, तो बेटा इसके लिए मैं क्या करूंगा, multi line, multiple line comment का इस्तेमाल करूंगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा, अब इस टॉपिक से रिलेटेड अब हम कुछ प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन करते हैं कि कैसे हम अपने प्रोग्राम में C++ में कमेंट कर सकते हैं। आइए हम अपने कंपाइलर की तरफ चलते हैं जो कि हमारे पास है डेव C++। तो स्टूडेंट्स ये प्रोग्राम मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं और इस प्रोग्राम में हमने बेसिकली क्या करा था, बेसिक स्ट्रक्चर के एलिमेंट्स को फॉलो करते हुए एक अपना फर्स्ट C++ का प्रोग्राम बनाया था। अब इसमें मिसाल के तौर पे आपने करना क्या है, मिसाल के तौर पे आपने ये रिटर्न जीरो है, अभी किसी को नहीं पता रिटर्न जीरो क्या है, आपको समझाना है, तो आप क्या करोगे, कमेंट लिख के, ये देखो कमेंट का सिंटैक्स है और ये कौन सा कमेंट है, ये सिंगल लाइन कमेंट है। तो आपने यहाँ पे लिख दिया एग्जिट कोड, कि रिटर्न जीरो बेसिकली क्या होता है, एग्जिट कोड होता है किसी भी प्रोग्राम का। और जब आप इसको रन करोगे बच्चों तो देखना ये एग्जिट कोड तुम्हारे पास आंसर में, रिजल्ट में नहीं आएगा, क्योंकि ये देखो ये तुम्हारे पास आंसर आया, तो यहाँ पे कहाँ लिखा हुआ है तुम्हारे पास एग्जिट कोड, सर कहीं भी नहीं लिखा हुआ। तो इसका रीजन क्या है, इसका फायदा ये है कि सर ये कमेंट वाली चीजें जो है वो कंपाइलर एग्जीक्यूट नहीं करता। तो ये तो था तुम्हारे पास सिंगल लाइन कमेंट। इसी तरह आप मल्टी लाइन कमेंट भी कर सकते हैं जो कि मल्टीपल लाइन के लिए यूज किया जाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आइए अब हम इसके सेक्शन ए यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करें इस टॉपिक से रिलेटेड।
एमसीक्यूज नंबर वन में स्टूडेंट्स आपसे क्या बोल रहे हैं, comments are included in programs to provide explanation for human readers and it is denoted by dash. Comments basically क्या होते हैं स्टूडेंट्स, प्रोग्राम में इंक्लूड होते हैं, एक्सप्लेन करने के लिए यूज किया जाता है बेसिकली, ठीक है। अब ऑप्शन ए सिंगल स्लैश है, ऑप्शन बी डबल स्लैश है, ऑप्शन सी में जो है वो स्टेरिक स्लैश है, ऑप्शन, ऑप्शन डी जो है वो नन है। तो इसका राइट ऑप्शन आपके पास होगा ऑप्शन बी। इसी तरह मल्टीपल लाइन एक्सप्लेनेशन के लिए कौन सा कमेंट बेसिकली यूज करते हैं, इसका आंसर ऑलरेडी यहाँ पे मौजूद है स्टूडेंट्स, तो इसका राइट ऑप्शन आपके पास है ऑप्शन सी। अच्छा जी, अब ये जो क्वेश्चन है आपके पास, ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आंसर में आपके पास आ सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर में ये आपके पास आ सकता है कि what is comment in C plus plus, also define its type with example, कि आप जो है कमेंट को भी डिफाइन करें और इसकी जो टाइप्स है विद एग्जाम्पल डिफाइन करें। तो ये चीजें हम पहले भी पढ़ चुके हैं, इसको हम जल्दी से जरा इसका ओवरव्यू ले लेते हैं। The comment statement is those statements that are ignored by the compiler. These statements do not execute. Through comments, the programmer gives special remarks to the statement for their convenience. In C plus plus, there are two types of comment statement. एक है सिंगल लाइन और एक है मल्टी लाइन। तो यहाँ पे यही बात लिखी हुई है कि C plus plus में कमेंट स्टेटमेंट वो स्टेटमेंट होती है जिसको कंपाइलर टोटली इग्नोर करता है, ये बिल्कुल भी एग्जीक्यूट नहीं होती, और ये programmer basically give special remarks देता है समझने के लिए, अंडरस्टैंड के लिए। अगर हम सिंगल लाइन कमेंट की बात करें तो सिंगल लाइन कमेंट को हम डबल स्लैश से यूज करते हैं, जो कि सिंगल लाइन के लिए यूज करते हैं। और अगर आपको मल्टीपल लाइन मतलब एक से ज्यादा लाइन में करना है तो अलग-अलग लाइन पे आपने डबल स्लैश लगाना होगा। एग्जाम्पल के तौर पे ये वही एग्जाम्पल है जो अभी हमने लेक्चर पे यूज करी थी। इसी तरह मल्टी लाइन का नाम से ही पता लग रहा है, मल्टीपल लाइन एक्सप्लेनेशन का मतलब एक से ज्यादा लाइंस को जब आपने कमेंट करना है एक साथ, तो उसके लिए जो सिंबल यूज करते हैं वो आप यू-, यूज करते हैं slash asterisk and asterisk slash, ठीक है, जो कि start and end of the statements में काउंट किया जाता है। और ये इसकी एग्जाम्पल है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स आपको आज का टॉपिक समझ आ चुका होगा। सो अल्लाह हाफिज टू एवरीवन, टेक केयर।